इसे बनाने के लिए फंदो का कोई बंधा नहीं है, आप अपने रिक्वाइर्मेंट के अंसार कितने भी फंदे डाल सकते हैं, तो मैंने सलाई में 11 फंदे डाले हैं, बाडर बनाने के बाद ये डिजाइन का पहला लाइन है और सामने से, तो सभी फंदे हम सीधा बुलेंगे तो पहली लाइन में हमने सभी फंदे सीधे बुले लिए, अब ये डिजाइन का दूसरा लाइन है और रॉंग साइट, तो रॉंग साइट से हम सभी फंदे उल्टे बुलेंगे तीसरी लाइन में हम सभी फंदे सीधे बुलेंगे और चौथी लाइन में सभी फंदे उल्टे तो हमने चार लाइन बुना, पहली लाइन में सभी फंदे सीधे, दूसरी लाइन में सभी फंदे उल्टे, तीसरी लाइन में सभी फंदे सीधे और चौथी लाइन में सभी फंदे उल्टे तो ये डिजाइन का पांचवा लाइन है और सामने से तो पहला फंदा हम उल्टा बुनेंगे और नेक्स्ट फंदा स्लिप करेंगे तो इन्ही दो फंदो को हमें पूरी लाइन में दूराना है एक फंदा उल्टा बुनना है दूसरे फंदे को स्लिप करना है next funda उल्टा फिर slip करना है उल्टा next funda slip करना है एक funda उल्टा next funda slip करना है और last funda बचेगा जिसे हम उल्टा बनेंगे तो इस तरह हमने 5वा लैन कम्प्लीट कर लिया चछती लैन में सभी fund say उल्टे बुन लिया अब ये हमारा सात्वा लाइन है और सामने से तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे अब उनको अपनी ओर करेंगे और अगला फंदा उल्डा और नेक्स्ट फंदे को स्लिप करना है तो पहला फंदा है इन ही दोनों फंदों को हमें दूराना है एक फंदा उल्टा बुनना है अगले फंदे को स्लिप करना है अब देखे इस फंदे को हमने पिछली लाइन में उल्टा बुना था तो अब की इस लाइन में हमें इस फंदे को स्लिप करना है और देखे इस फंद को हमने slip किया था तो अब की इस फंदे को हमें उल्टा बुनना है यानि जिस फंदे को हमने बुना था उसे slip करना है और जिसे हमने slip किया था उसे हमें उल्टा बुनना है लास्ट फंदा इसे हम सीधा बन लेंगे और रॉंग साइट से सबी फंदे उल्टे अब इन ही आठो लाइनों को हमें उपर उपर दोहराना है और देखिए ये खुबसूरत सा पैटर्न बनता चला जाएगा ये कितना सुन्दर है बनाने में इतना आसान देखने में उतना ही खुबसूरत लग रहा है जैसे यहाँ चेन रखे गया हूँ बनाने में जितना आसान देखने में उतना ही खुबसूरत सामने से ये ऐसा है और पीछे से ऐसा प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब थेंक्यू, थेंक्स फर वाचिण